हेलो दोस्तों, और बढ़िया सब, स्वागत है आप सबका हमारे और आपके प्यारे से चैनल Cooking Mukhiya पर। छोला पनीर भी फीका लगेगा जब ये नए तरीके से सोया बड़ी से बहुत ही मज़ेदार सब्जी बनाएंगे। ये बनाना भी आसान है, तो चलिए रेसिपी शुरू कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने एक कप सोया चंक को उबाल लिया था और इसका सारा पानी हमने निचोड़ दिया है अच्छे से। अब इसको हम एक ग्राइंडर जार में डाल देंगे। इसमें हरी मिर्च, अदरक और चार कली लहसुन की डालकर इसे पीस लेंगे। इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे। तो देखिए इसे अच्छे से हमने पीस लिया है। तो इसे हमने एक बोल में निकाल लिया है। एक चौथाई टीस्पून हल्दी, आधा टीस्पून गरम मसाला, आधा टीस्पून धनिया और हींग भी दो पिंच डाली है। अब इसमें हमने बेसन को छान कर डाला है। इसमें हमने तीन चम्मच बेसन डाला है और एक चम्मच हमने मैदा डाली है। अब यहाँ पे हमने एक कढ़ाई ली है, उसमें हमने एक चम्मच ऑयल को गरम कर लिया। इसमें दो प्याज, लहसुन की कलियाँ, इसको हम भून लेंगे। इसे प्याज को सॉफ्ट होने तक हमें इसे भूनना है। अब इसी में हम टमाटर भी डाल देंगे। तो यहाँ पे हमने दो छोटे टमाटर को काट लिया था और प्याज थोड़ा सॉफ्ट हो गया है, इसमें हमने टमाटर को डाल दिया। इसे भी भून लेंगे और इसे हम ढककर सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। तो यहाँ पे हम soya chunks को इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें हमें पानी बिल्कुल नहीं डालना है क्योंकि इसमें मॉइस्चर अभी है। इसमें हम एक चौथाई टीस्पून घी डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए एक डो फॉर्म में आ जाएगा इस तरह से। एक बार आप इस तरह से इस सब्जी को बना के देखिए, सच में पनीर भी फीका लगेगा, ये इतनी स्वादिष्ट बनती है। तो यहाँ पे हम मसाले को देख लेते हैं जो हमने टमाटर और प्याज को सॉफ्ट होने के लिए रखा। यहाँ पे हमने कुछ खड़े मसाले लिए हैं, काली मिर्च, बड़ी इलायची, लौंग और सौंफ और एक टीस्पून धनिया ली है और एक हरी इलायची भी ली है। तो इसे भी डालकर इसमें मिक्स कर देंगे। इसे ढक कर हम पकने देंगे। तो soya chunks से हमने नींबू के साइज़ का इतना डो ले लिया है और यहाँ पे हमने ये इस तरह से एक पैन लिया है और इस तरह से हम इसको कर लेंगे। शेप आप अपने मन चाहे आकार का दे सकते हो, आप गोल भी बना सकते हो। तो हम यहाँ इस तरह से बना रहे हैं। देखिए इसको पैन को निकाल लेंगे। बनाना बहुत आसान है, आसानी से बन जाता है। तो देखिए इस तरह से हमने बना लिया है। इसी तरह से हम दूसरा भी बना लेंगे।
इस पैन में थोड़ा सा ऑयल लगा लें जिससे ये आसानी से निकल जाए। तो देखिए आसानी से ये बन गया है। अब हम मसाले को देख लेते हैं। तो मसाले अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा करके इसे हम पीस लेंगे। तो यहाँ पे हमने एक बोल में निकाल लिया। उसी कढ़ाई में हमने दो चम्मच ऑयल को गर्म कर लिया है। तो उसमें हमने एक चौथाई टीस्पून जीरा, दो पिंच हींग डाली है, एक चौथाई टीस्पून हल्दी, आधा टीस्पून गरम मसाला, एक टीस्पून हमने यहाँ पे धनिया और एक चौथाई टीस्पून हमने कश्मीरी लाल मिर्च डाला है। इसको भी भून लेंगे। गैस की फ्लेम हमने अभी बिल्कुल स्लो रखी है। अभी जो मसाला हमने भुना था उसको पीस लिया, उसको भी ऐड कर दिया है और इसको भी अच्छे से हम भून लेंगे जब तक मसालों से ऑयल सेपरेट ना हो जाए। अब यहाँ पे हमने तीन चम्मच ये दही लिया है और दही ये ताज़ा है, आप इसकी जगह मलाई भी ले सकते हो। इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो देखिए मसालों से ऑयल सेपरेट हो गया, मसाले अच्छे से भुन गए, मसाले हमारे पहले से पके भी थे। अब इसमें ग्राइंडर जार में थोड़ा सा पानी डालकर हमने उसी में डाल दिया है। पानी आप अपनी आवश्यकता अनुसार डालें और इसमें एक उबाल आने देंगे। यहाँ पे हमने एक प्लेट में इस तरह से ऑयल को लगा दिया है। अब इसी में हम अभी जो बनाया था सोया चंक का उसको रख दिया है और इसे हमें पाँच से छः मिनट हमने स्टीम किया, इसे ज़्यादा नहीं उबालना है। ये हो गया है, इसे हम निकाल लेंगे। देखिए बिल्कुल नहीं चिपका, आसानी से निकल आ रहा है और ठंडा करके हम इसे काट लेंगे। तो ये ठंडा हो गया, इसे हमने काट लिया है। देखिए इस तरह से ये बहुत ही सॉफ्ट है। तो देखिए आसानी से कट जा रहा है। यहाँ पे हमारे यहाँ लाइट चली गई थी तो ये वीडियो शूट नहीं हो पाया है। soya chunks की बड़ी से जो बनाया था उसको हमने डाल दिया है। इसमें हमने कसूरी मेथी और धनिया डालकर दो मिनट इसे पकने दिया है। देखिए इस तरह से तो ये हो गया है। देखिए शानदार सब्जी हमारी बनके तैयार हो गई है। अब इसे हम सर्व कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने एक प्लेट में इस तरह से सर्व कर लिया है। तो देखिए देखने में ही लग रहा है ना कितना सॉफ्ट बना है। अगर आपको हमारी रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिससे मेरे आने वाली वीडियो का लिंक आप तक पहुँच सके। Thanks for watching, take care, bye.